हेलो दोस्तों, तो पीवाईक्यू सीरीज़ में एक और वीडियो आपके सामने आज है और जो लोग नए हैं मैं उनको बता दूं कि ये जो सीरीज़ है ये CTET और, और भी अदर एग्ज़ाम्स जैसे यूपीटेट और बाकी के जो इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम्स हैं सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना इस सीरीज़ में हमने शुरू किया है। और अभी तक मैंने दो क्वेश्चन पेपर पीछे डिस्कस कर लिए हैं पिछले दिनों में, और आज जो पेपर है वो CTET दिसंबर 2018 का paper 1 है और 30 क्वेश्चंस जो थे सीडीपी के विद कॉन्सेप्ट, ठीक है। ये पूरी सीरीज इसी चीज़ पे बेस्ड है कि यहाँ पर हम क्वेश्चंस को सिर्फ आंसर नहीं मैं बता रहा हूँ, क्वेश्चन के साथ साथ उस क्वेश्चन में रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है हम उसको डिस्कस कर रहे हैं, ताकि इन 30 क्वेश्चन से आप, अगर आपने कॉन्सेप्ट भी नहीं पढ़ा है तो भी आप उस, उन क्वेश्चंस को समझ पाएँ और उसे कर पाएँ, और आगे जितने क्वेश्चन है उसके लिए आपकी एक जो थिंकिंग है वो डेवलप हो पाए pedagogy को लेकर के। अब एक और जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि ये सीरीज़ CTET में तो 100% हेल्प करने वाली है। CTET के लिए तो ये बिल्कुल रामबाण जैसा है कि मतलब इस सीरीज़ को करने के बाद आपको कॉन्सेप्ट भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, उसके लिए। लेकिन इसके साथ साथ अगर, अ, आप dsssb की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप kvs की तैयारी कर रहे हैं या और भी कोई ऐसा एग्जाम जहां पर pedagogy पूछी जा रही हो, तो उस चीज़ के लिए ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल सीरीज़ है, क्योंकि यहाँ से एक जो पेडागॉजिकल सेंस है, जो एक साइकोलॉजिकल सेंस है आपकी, वो क्रिएट हो पाएगी, आ, इस सब्जेक्ट को लेकर के, सीडीपी को लेकर के, pedagogy को लेकर के, ठीक है। इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज़ है। और चलिए फटाफट से अपना क्वेश्चन हम करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 क्या कहता है, one of the following best describes a teacher's role. इनमें से कौन सा एक है जो शिक्षक की भूमिका को सबसे अच्छे तरीके से डिस्क्राइब करता है, सबसे अच्छे तरीके से बताता है। Creating a relaxed space where children learn through dialogue and inquiry. Teacher का काम क्या है, एक ऐसा स्पेस क्रिएट करना जो कि रिलैक्स्ड हो, यानी कि आरामदायक जगह बनानी है उन-, उसे, जहाँ पर बच्चे आपस में बातचीत कर सकें और, अ, पूछताछ के माध्यम से सीख सकें, जो इंक्वायरी होती है उसके माध्यम से सीख सकें, ठीक है। बी ऑप्शन क्या कहता है, teacher most important role in the classroom to maintain discipline. Teacher का जो सबसे ज़रूरी काम है वो डिसिप्लिन को मेंटेन करना है। ऐसा नहीं होता कि टीचर का काम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिसिप्लिन मेंटेन करना है, ठीक है। टीचर का काम बेसिकली बच्चों को गाइड करना होता है और उन्हें एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराना होता है ताकि उनकी जो लर्निंग है वो अच्छे तरीके से हो पाए, ठीक है। तो टीचर का मेन काम ये है, आपको हमेशा ये चीज़ ध्यान रखनी है। सी ऑप्शन क्या कहता है, a teacher should adhere to the prescribed text book, यानी एक शिक्षक को निर्धारित पाठ्य पुस्तक का पालन करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि, अ, जो एक टीचर है उसे सिर्फ एक टेक्स्ट बुक जो मिली है उसे ही फॉलो करना है और उसके ही थ्रू उसे अपनी प्रोसेस को लेकर के जाना है, ठीक है।
सो बेसिकली डी ऑप्शन क्या है, completing the syllabus on time, यानी कि टीचर को जो अपना सिलेबस है वो ऑन टाइम ख़त्म कर देना है, और यही चीज़ जो है सबसे सही है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन जो है वो आपका यही है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ए ऑप्शन आपका बेस्ट है कि टीचर को क्या करना है कि ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना है, एक ऐसा रिलैक्स्ड स्पेस क्रिएट करना है जहाँ पर बच्चे खुल करके अपने आप को व्यक्त कर सकें, अपने आप को वैल्यूड फील कर सकें, उनको लगे कि हाँ उनके इमोशंस की कद्र हो रही है, उनको सुना जा रहा है, और वो जो हैं एक इंक्वायरी वाले माहौल में, यानी पूछताछ करके, क्वेश्चनिंग करके, डिबेट करके, इन सारी चीज़ों पे करके वो लर्निंग कर रहे हों, सीख रहे हों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू का कहता है which one of the following classroom encourages rich learning. निम्नलिखित में से कौन सी कक्षा जो है समृद्ध शिक्षा को प्रभावित, प्रोत्साहित करती है। ऑप्शन क्या है, a classroom with structured and planned learning driven by text book content. एक ऐसी कक्षा जो किससे संचालित होती हो, सिर्फ टेक्स्ट बुक के कंटेंट से संचालित होती हो। तो ये ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट नहीं होगा क्योंकि क्लास ऐसी नहीं होनी चाहिए जो सिर्फ किताब के बेसिस पे चल रही हो, ठीक है। क्लास कभी भी ऐसी नहीं होनी चाहिए जो सिर्फ किताब के बेसिस पे चल रही हो। क्लासरूम तो ऐसी हो जहाँ एक्टिविटी हो रही है, अलग-अलग तरह के प्रोजेक्ट वर्क कराए जा रहे हैं, और मतलब सिर्फ एक किताब पे निर्भर नहीं है, अलग-अलग तरह की चीज़ें हम कर रहे हैं ताकि बच्चा जो है वो एक अलग, उसकी जो सेंस है वो अलग तरीके से डेवलप हो पा रही है, ठीक है। ऐसा नहीं कि वो सिर्फ एक जगह लिमिट होकर रुका हुआ है। बी ऑप्शन क्या है, classroom with the variety of material displayed in the class beyond the reach, यहाँ रीच रिच नहीं आएगा, रीच आएगा, reach of children so that material last longer. कह रहा है कि ऑप्शन कि बच्चों जो भी क्लास है उसमें बहुत सारे वैरायटी ऑफ मटेरियल होने तो चाहिए, लेकिन वो बच्चों की पहुंच से दूर हों, ठीक है, उनको सिर्फ दिखाया जाए ताकि कि वो जो सामान है वो काफ़ी टाइम तक चल सके। सामान का हमें अचार थोड़ी डालना है। सी ऑप्शन क्या है, classroom with open activity corner and a variety of children's literature in open shelves accessible any time of the day. C option जो है वो हमें सबसे अच्छा लग रहा है कि कह रहे हैं कि क्लास में जो है एक ओपन एक्टिविटी कॉर्नर होना चाहिए, ठीक है, और एक ऐसी जगह हो जहाँ पर बच्चों से जुड़ी बहुत सारी लिटरेचर यानी साहित्य की किताबें रखी हों और वो ओपन हो किसी भी टाइम पढ़ने के लिए, बच्चे उन्हें जा कर के पढ़ सकें, उन्हें जब तक मन चाहे वो चीज़ें वो पढ़ सकें, देख सकें। तो ऐसी चीज़ें अगर होंगी तो बच्चों को एक अलग से एक्सपोजर मिलेगा कि वो और ज़्यादा चीज़ों को कंज्यूम कर सकें और ज़्यादा किताबें पढ़ सकें और ज़्यादा नॉलेज गेन कर सकें अपनी मर्ज़ी से, वो भी, ठीक है। तो एक इंटरनल मोटिवेशन के साथ लर्निंग हो पाएगी। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सबसे बेस्ट ऑप्शन है। डी ऑप्शन क्या है, a classroom with neatly organised material in cupboard brought brought out once a week for free play.
अलमारी में अच्छी तरीके से व्यवस्थित सामान रखा हो और सिर्फ हफ्ते में एक बार बच्चों को दिया जाए खेलने के लिए। सो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन यही है कि क्लास में हर टाइम एक ओपन एक्टिविटी कॉर्नर है जहाँ पर बच्चे अलग अलग तरह की लिटरेचर, अलग तरह की एक्टिविटी, वो सारी चीज़ें वो कर सकते हैं जब भी वो चाहें, ठीक है। तो ये जो है लर्निंग को एक अलग लेवल पे ले जाएगा, उनको एक अलग तरह से एक्सपोजर देगा, वो चीज़ों को किसी भी टाइम देख सकेंगे, कर सकेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, which one of the following best describes the role of text book in the classroom. पाठ्य पुस्तकों की कक्षा में इसमें से कौन सी एक सबसे बेस्ट भूमिका है वो जो बताता है, ठीक है। They form the most essential learning resource in the resource staff content. वे संसाधन के रूप में एक सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है, ऐसा है क्या? किताबों को आपको कभी भी ये नहीं मानना कि संसाधन के रूप में जो किताबें हैं वो एकमात्र सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है, ठीक है। सिर्फ किताबों से ही कक्षा नहीं चलती, ये चीज़ आपको हमेशा अपने दिमाग में रखनी है। किताबें तो जस्ट एक सोर्स हैं, ठीक है, सिर्फ एक सोर्स है, उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे बच्चे सीखते हैं। बी ऑप्शन क्या है, they are one of the resource and refers reference material available in the class, ठीक है। वो जो है उनमें से एक रिसोर्स हैं जो क्लास में उपलब्ध हैं और संदर्भ सामग्री में से एक है, ठीक है। ये ऑप्शन सही लग रहा है कि वो सारे रिसोर्सेज में से एक रिसोर्स है, ठीक है। जितने भी हमारे संसाधन उपलब्ध हैं शिक्षा में से, उन शिक्षक संसाधनों में एक संसाधन है हमारी किताब, ये बात ठीक है। सी ऑप्शन क्या है, they maintain homogeneity in learning across a state of nation. वे देश के एक राज्य में सीखने की एकरूपता बनाए रखते हैं कि भाई ऐसा है कि अगर एक किताब चलेगी तो जो पूरा एक राज्य है, मान लो एक उत्तर प्रदेश राज्य है, तो उत्तर प्रदेश में जितने भी बच्चे पढ़ रहे होंगे उन सब में सीखने की एक रूपता होगी, वो सब एक तरीके से सीखेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है सीखने के। ऐसा तो अगर ऐसा कुछ होता तो जो प्राइवेट स्कूल्स हैं उन्हें भी एक ही किताब फॉलो करनी होती। प्राइवेट स्कूल वाले अपनी एक अलग अलग ही पब्लिकेशन चला रहे होते हैं जो उनको किताब महंगी मिल गई जिससे पेरेंट्स को लूटा जा सके। सरकारी में आपकी अलग किताबें चल रही हैं, कहीं एन सी ई आर टी चल रही है, कहीं कोई अलग पब्लिकेशन चल रही है। तो अगर इस तरीके का होता तो फिर वो चीज़ मैटर नहीं करती, ठीक है। सो यहाँ पर टेक्स्ट बुक के बारे में एक जो सबसे सही बात है वो यही है कि टेक्स्ट बुक जो है वो हमारे सारे रिसोर्सेज में से एक रिसोर्स है, ठीक है, पढ़ने के लिए। डी ऑप्शन क्या कहता है, they provide guidance to teacher and parents about course of study. जो किताबें हैं वो टीचर को गाइडेंस देती हैं, ऐसा नहीं है कि टीचर को गाइडेंस देती हैं, ठीक है। सो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन जो सबसे सही ऑप्शन है वो यही है कि जो किताबें हैं वो उपलब्ध संसाधनों में से एक संसाधन है जिनका प्रयोग शिक्षा में किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर फोर कहता है the nation the national curriculum, यहाँ पे नेशनल आएगा, the national curriculum framework 2005 derive its understanding form, form नहीं फ्रॉम, ठीक है। जो नेशनल करिकुलम है यानी कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 है, वो कहता है कि उसकी समझ कहाँ से प्राप्त होती है, यानी वो किस चीज़ पे बेस्ड है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है एनसीएफ 2005 के बारे में कि जो एनसीएफ 2005 है उसका बेस क्या है, उसका आधार क्या है, वो किस चीज़ पे बेस्ड है। तो आपको क्या बताना है कि वो बेस्ड है कंस्ट्रक्टिविज्म पर, यानी कि रचनावाद पर, ठीक है। रचनावाद का मतलब होता है जहाँ बच्चों को ये समझा जाए कि बच्चे अपने ज्ञान के निर्माता खुद हैं, ठीक है, वो खुद अपना ज्ञान का निर्माण करते हैं और जो एजुकेशन है वो किस किस पे बेस्ड होगी, वो चाइल्ड चाइल्ड सेंटर्ड होगी, ठीक है, बच्चे को केंद्र में रखती होगी और उसको लेकर के सारी की सारी रूपरेखा तैयार की जाती होगी, ठीक है। तो बिल्कुल जो इसका आधार है वो है कंस्ट्रक्टिविज्म यानी कि रचनावाद। इसको अगर आपने स्कूल्स ऑफ साइकोलॉजी पढ़ रखा है, अगर आपने पढ़ रखा है मनोविज्ञान के विभिन्न प्रकार के संप्रदाय, तो वहाँ पर आपको पता होगा कि मनोविज्ञान में अलग-अलग तरह के संप्रदाय होते हैं, मतलब कि अलग-अलग तरह के थॉट्स होते हैं, जैसे बिहेवियरिज्म हो गया, कंस्ट्रक्टिविज्म हो गया, तो ये सारे अलग-अलग थॉट्स हैं जिसमें से कंस्ट्रक्टिविज्म का विचार ये है कि बच्चे अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं कर सकते हैं, ठीक है, और इसी चीज़ पे बेस्ड है आपका एनसीएफ 2005। हमेशा याद रखना ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और अलग तरीके से भी आपसे पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, the children in a class can be considered to be motivated if, एक कक्षा में बच्चों को प्रेरित माना जा सकता है यदि they ask question seeking clarification from the teacher, वो शिक्षक से स्पष्टीकरण मांगते हुए प्रश्न पूछते हैं, ठीक है। ये बात अगर ऐसा है कि क्लास में बच्चे अपने आप जा करके टीचर को बोलें कि मैम ये क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा, इसको मुझे समझा दो, इसको मुझे एक्सप्लेन कर दो, तो ये तो बहुत अच्छी बात है अगर बच्चा अपने आप जा करके ऐसे क्वेश्चन पूछता है। बी ऑप्शन क्या है, they come to school neatly dressed in uniform. अब कोई बच्चा बहुत अच्छी तरीके से यूनिफॉर्म पहन के आता है, बहुत साफ सुथरी यूनिफॉर्म पहन के आता है, इसका मतलब ये तो नहीं हुआ कि वो पढ़ने में भी उतना ही अच्छा होगा या पढ़ने में उसका उतना ही मन लगता होगा, है ना। सी ऑप्शन क्या है, they maintain discipline in the class. Class में डिसिप्लिन मेंटेन करना, इससे भी ये चीज़ पता नहीं चलती कि बच्चे जो हैं इंटरनली मोटिवेटेड हैं पढ़ने को लेकर के, ठीक है। All are regular in attendance, ये सारी चीज़ें जो हैं एक बच्चे के स्वभाव को दर्शाती हैं, एक अच्छे व्यवहार को दर्शाती हैं, ज़रूर उनके बिहेवियर में चेंज ला सकती हैं, पर इससे ये नहीं पता चलता कि बच्चा जो है वो पढ़ाई के लिए प्रेरित है, ठीक है। कक्षा में वो आ, कुछ ज्ञान अर्जित करना चाहता है, इस चीज़ के लिए वो प्रेरित है। ये बात सबसे अच्छे तरीके से यही बात बताती है कि बच्चा जो है टीचर से जाकर के क्वेश्चन पूछ रहा है और उसकी एक्सप्लेनेशन भी पूछ रहा है कि मैम ये चीज़ कैसे होगी, इसको मुझे एक्सप्लेन कीजिए, इसके बारे में मुझे बताइए, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर फाइव का ए ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है, which one of the following is the most suitable to improve children's learning, यानी कि बच्चों के शिक्षा में सुधार के लिए इनमें से कौन सी चीज़ जो है सबसे बेहतर है।
फर्स्ट ऑप्शन क्या कहता है, a teacher should facilitate children to interact with each other on real life situation. एक चीज़ जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है CTET एग्जाम के लिए, आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी रियल लाइफ सिचुएशन की बात होती है, सिर्फ CTET एग्जाम के लिए नहीं, जब भी आप टीचिंग करा रहे हैं, ठीक है, आप ऑब्वियसली फ्यूचर में एक टीचर बनने वाले हैं, तो जब भी टीचिंग की बात होती है, टीचिंग में सबसे बेस्ट चीज़ यही है कि आप नॉलेज को उनके रियल लाइफ के लिए जोड़ रहे हो, ठीक है। जो भी नॉलेज आप उन्हें दे रहे हैं वो चीज़ उनके रियल लाइफ से कनेक्ट कर पा रहे हो अगर आप, तो वो सबसे बेस्ट है। और अगर वो ऑप्शन आपको यहाँ क्वेश्चंस में कहीं पे मिलता है तो ऑब्वियसली सबसे बेस्ट ऑप्शन वही होगा जहाँ पर रियल लाइफ सिचुएशंस को से नॉलेज को कनेक्ट करने की बात हो रही है। क्योंकि भाई अगर आप मैथ्स पढ़ रहे हो, साइंस पढ़ रहे हो, तो वो क्यों पढ़ रहे हो? क्योंकि आप फ्यूचर के लिए बच्चों को तैयार कर सको, फ्यूचर में वो चीज़ उनके काम आ, आ सके, उनके रियल लाइफ से वो चीज़ कहीं ना कहीं कनेक्ट हो पाए। अगर बच्चों को पहाड़ा आ रहा है या टेबल्स आ रही हैं या एडिशन सब्ट्रैक्शन जो कुछ भी उनको सिखाया जा रहा है, वो क्यों सिखाया जा रहा है? वो इसीलिए सिखाया जा रहा है ताकि वो अपनी रियल लाइफ में उसको यूज़ कर सके। तो बेसिकली हमारा फर्स्ट एम यही है कि रियल लाइफ से नॉलेज को कनेक्ट किया जा सके। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे देखते हैं, regular assessment test should be conducted. सिर्फ असेसमेंट, असेसमेंट टेस्ट लेने से लर्निंग अच्छी नहीं हो जाती। यहाँ पर लर्निंग को ठीक तरीके से आ, पहले कराना भी होता है, उसके बाद लर्निंग के बाद का प्रोसेस होता है असेसमेंट की। लर्निंग हो गई, अब फीडबैक चाहिए ताकि हम जहाँ कमियाँ हैं उसे देख सकें, ठीक है। Teacher should explain the content using different example and illustration. ये ऑप्शन भी सही लग रहा है कि टीचर को जो है कंटेंट को अलग-अलग तरह के उदाहरणों और जो अलग-अलग तरह के इलस्ट्रेशन, यानी कि कोई एक ऐसी स्टोरी है जिसको आप एक तरीके से सही रूप में उनको सुनाने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है, इलस्ट्रेट कर रहे हो, तो ये ऑप्शन भी ठीक है। पर आगे देख लेते हैं, all type of learning material should be there in the class. सिर्फ लर्निंग मटेरियल होना या सिर्फ एग्जाम्पल देकर के पढ़ाना काफ़ी नहीं है। सबसे बेस्ट ऑप्शन मैंने आपको अभी यही बताया कि जब भी बात हो रही होगी रियल लाइफ सिचुएशंस की तो वो सबसे बेस्ट है, सबसे बेस्ट, ठीक है। एक बार को कक्षा में अगर लर्निंग मटेरियल नहीं है लेकिन फिर भी रियल लाइफ से चीज़ों को कनेक्ट करके सीखा जा रहा है तो वो उस चीज़ से भी बेहतर है, ठीक है। आपके पास कोई मान लो बच्चों को पढ़ाने के लिए कोई एक्स्ट्रा रिसोर्स नहीं है, लेकिन आपके पास आपका एनवायरनमेंट तो है, बच्चों की रियल लाइफ तो है, आपके एनवायरनमेंट में जो रियल चीज़ें हैं, जो रियल, अ, सारी नॉलेज भर, भरी पड़ी है, वो दीजिए बच्चों को, उससे कनेक्ट कीजिए, वो सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट ऑप्शन है आपका ए ऑप्शन, ठीक है। इसी तरीके से आपको अपनी समझ यूज़ करनी होगी जब आपके सामने क्वेश्चन आएगा तो कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा बेहतर है ये आपको डिसाइड वहाँ पर करना होगा अपनी एक समझ बना करके, ठीक है। क्योंकि अब जो एग्ज़ाम हो रहे हैं वो ऑनलाइन एग्ज़ाम होते हैं, महीने भर आपका एग्ज़ाम चलता है जिसमें बीस तीस सेट बनते हैं। अब बीस तीस सेट के इतने सारे क्वेश्चंस एक साथ बनाना, वो भी अलग बनाना, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है उनके सामने। तो वो इस तरीके के थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा ले आ रहे हैं अब, ताकि बच्चे अपने दिमाग का यूज़ कर सकें, और इन चीज़ों को आंसर करने के लिए। तो आप लोगों को अब इन चीज़ों को और भी ज़्यादा बेहतर तरीके से समझना होगा अगर आपको CTET का एग्जाम क्रैक करना है। The discipline which has a significant role in learning environment is of kind which help. सीखने के माहौल में जिस अनुशासन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है वह उस प्रकार का होता है जो मदद करता है। किस चीज़ में मदद करता है वो? Children to rote memorise their lesson. जो अनुशासन है वो बच्चों को रोट मेमोराइज, रोट मेमोराइज करने में मदद करता है, यानी कि रटने में हेल्प करता है। तो जब भी रटने की बात होगी वो चीज़ एक नेगेटिव है, यह हमेशा आपको मान के चलना है जब भी नेगे-, रटने की बात हो रही है कहीं पे, ठीक है, तो वो चीज़ नेगेटिव है, उसके साथ आपको नहीं जाना। बी ऑप्शन क्या है? Children to regulate and monitor their own learning. बच्चे जो हैं अपने आप को, स्वयं को विनियमित कर पाएँ और मॉनिटर कर पाएँ कि कितना उन्होंने सीखा या कितना उन्होंने जाना। ये चीज़ सही लग रही है। अनुशासन जो है वो साइलेंट क्रिएट करने के लिए, ये भी ऐसा कुछ नहीं है कि अनुशासन जो है वो साइलेंट मौन बनाने के लिए है। टीचर टू गिव इंस्ट्रक्शन, ताकि जो शिक्षक है वो इंस्ट्रक्शंस दे पाए। सो यहाँ पर सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है कि जो लर्निंग एनवायरनमेंट है वो अनुशासन में हो, इसलिए ताकि बच्चे जो हैं खुद रेगुलेट कर पाएँ और अपने आप को मॉनिटर कर पाएँ, ठीक है, अपने आप को देख पाएँ कि वो कितना सीख रहे हैं, क्या सीख रहे हैं, वो चीज़ उनको फील हो पाए कि हाँ उन्होंने कुछ सीखा है, उन्होंने कुछ जाना है। सो क्वेश्चन नंबर सेवन का बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है? Which one of the following statement is true about the role of heredity and the environment. Heredity and environment का एक क्वेश्चन आपको पक्का देखने को मिलने वाला है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो भी इसे आप ज़रूर पढ़ लेना, ठीक है। तो हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट क्वेश्चन क्या कहता है कि अनुवांशिकता और पर्यावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी एक बात सही है, ठीक है। An environment plays an significant role only in the child's language development. जो एनवायरनमेंट है वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है सिर्फ बच्चे के भाषा विकास में, ऐसा तो नहीं है। सिर्फ जहाँ पे ये सिर्फ वाली बात होती है ना, तो वो चीज़ क्या करती है, ऑप्शंस को लिमिट कर देती है, तो उसे आपको थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान से समझने की ज़रूरत है। तो एनवायरनमेंट सिर्फ बच्चों के भाषा को डेवलप तो नहीं करता, एनवायरनमेंट से बच्चे के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, बहुत कुछ सीखता है बच्चा। बी ऑप्शन क्या है? Certain aspects of development, development are influenced more by heredity and other more by environment. जो डेवलपमेंट है, जो विकास है, उसके कुछ पक्ष, ठीक है, उसके कुछ पक्ष जो हैं वो हेरिडिटी से ज़्यादा प्रभावित होते हैं और कुछ पक्ष जो हैं वो एनवायरनमेंट से ज़्यादा प्रभावित होते हैं। ये जो बात है ये हंड्रेड परसेंट एकदम सही बात है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है, इसे चाहो तो नोट करके अलग से रख लो, ठीक है, कि जो विकास है उसके कुछ पक्षों को हेरिडिटी ज़्यादा प्रभावित करेगा और कुछ पक्षों को एनवायरनमेंट ज़्यादा प्रभावित करेगा। जैसे, जैसे अगर एक बच्चे के भ-, भाषा विकास को लेकर, विकास को लेकर के बात की जाए, ठीक है, एक बच्चे की जो लैंग्वेज है वो कैसे डेवलप होगी, वो किससे ज़्यादा प्रभावित होगी, वो हेरिडिटी से ज़्यादा प्रभावित होगी या एनवायरनमेंट से ज़्यादा प्रभावित होगी। ऑब्वियसली, आ, अगर बच्चे को एक ऐसे एनवायरनमेंट में रखा जाए जहाँ से, जहाँ पर उसके पास कोई बात करने वाला ही नहीं है, ठीक है, जहाँ पर मान लो उसके बाद उसके पास कोई बात करने वाला नहीं है, वो बचपन से एक ऐसे एनवायरनमेंट में जहाँ वो अकेले रहता है, तो उसका जो लैंग्वेज है वो बहुत अच्छे से डेवलप नहीं हो पाएगा, ठीक है। जो बच्चे का जो लैंग्वेज है वो ऑब्वियसली बहुत अच्छे से डेवलप नहीं हो, हो पाएगा, भले ही उसके मम्मी पापा कितना अच्छा हो बोलने में। उसकी हेरिडिटी जो थी, म-, मम्मी पापा बहुत अच्छा बोलते थे, मम्मी पापा के अंदर बहुत अच्छे जीन्स थे कम्युनिकेशंस को लेकर के, लेकिन फिर भी बच्चा बहुत अच्छा नहीं बोल पाएगा क्योंकि उसके पास लैंग्वेज को परफॉर्म करने के लिए, लैंग्वेज को यूज़ करने के लिए कोई है ही नहीं। शुरू से वो एकदम अकेला रहा है, मम-, मम्मी पापा मान लो कहीं जॉब करते हैं, घर पे कोई नहीं है उसके, केयर टेकर थी थोड़े टाइम तक वो, फिर वो भी नहीं है, तो वो अगर शुरू से अकेले रहा है तो ऑब्वियसली उसकी जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है वो अच्छे तरीके से नहीं हो पाएगी। इसी तरीके से आपको आ, कुछ तो जो कुछ पक्ष हैं, जैसे भाषा विकास हो गया, वो एनवायरनमेंट से ज़्यादा प्रभावित होगा। बच्चे की हाइट हो गई या बच्चे का रंग हो गया, वो एनवायरनमेंट से थोड़ा कम प्रभावित होगा, वो हेरिडिटी से ज़्यादा प्रभावित होगा, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ चीज़ें जो हैं विकास की वो हेरिडिटी से ज़्यादा प्रभावित होती हैं और कुछ चीज़ें जो हैं वो एनवायरनमेंट से ज़्यादा प्रभावित होती हैं। सी ऑप्शन क्या कहता है, a child's ability to learn and perform is completely decided by gene. बच्चा कितना सीखेगा, कैसे सीखेगा, ये सिर्फ उसके जीन्स से डिसाइड होगा। ऐसा नहीं होता कि अगर मम्मी पापा तेज हैं तो बच्चा भी तेज होगा, या मम्मी पापा तेज नहीं है तो बच्चा भी तेज नहीं होगा। कई बार आपने देखा होगा कि माता पिता पढ़े लिखे नहीं होते या फिर उनमें उतनी समझ नहीं होती है, लेकिन आजकल के बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा तेज हो गए हैं, ठीक है। लर्निंग के मामले में वो बहुत जल्दी सीख लेते हैं चीज़ों को। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके जीन्स में अगर वो चीज़ नहीं है तो आप उसे नहीं कर सकते, ठीक है। तो एक अलग चीज़ है, उस पर एनवायरनमेंट का ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। बल्कि हाँ, एक कॉग्निटिव लेवल ज़रूर है, अगर आपके मम्मी पापा का कॉग्निटिव लेवल अच्छा है तो ज़रूर बच्चों का लेवल अच्छा पाया जाता है, ऐसा होता है, पर इसका बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है या कम्प्लीटली फ़र्क पड़ता है, ये चीज़ नहीं है, ठीक है। Good care and nutrition diet can fight off any disorder a children is born with. अच्छी देखभाल और पोषण के दम पर बच्चे के किसी भी विकार को ठीक किया जा सकता है, ये बात बिल्कुल भी ठीक नहीं है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ डाइट के दम पर आप कुछ भी किसी भी तरह के डिसऑर्डर को ठीक कर लेंगे। ऐसी बहुत सी बीमारियां हैं बच्चों के अंदर जिसको डाइट के दम पे या बहुत कई बार मेडिकल चीज़ें, मतलब मेडिकल साइंस जो है वो भी उन चीज़ों को ठीक नहीं कर पाता, ठीक है, जो विकार होता है जन्म से। तो इसलिए डाइट तो एक अलग ही चीज़ हो गई, मतलब डाइट से तो उसको ठीक करना पॉसिबल ही नहीं होगा। कई चीज़ें होंगी जो ठीक हो भी सकती हैं, कई चीज़ें नहीं भी हो सकती हैं। तो ऐसा नहीं है कि गुड केयर और न्यूट्रिशन से आप उस चीज़ को ख़त्म कर सकते हैं। सो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन यही है कि जो विकास के कुछ पक्ष हैं वो हेरिडिटी यानी कि अनुवांशिकता से ज़्यादा प्रभावित होते हैं और कुछ पक्ष जो हैं वो एनवायरनमेंट से ज़्यादा प्रभावित होते हैं। ऐसा कहा भी जाता है कि जो हमारा विकास है वो हेरिडिटी इंटू एनवायरनमेंट, हेरिडिटी और एनवायरनमेंट का गुणनफल है हमारा विकास, ठीक है। इन दोनों से मिल करके हमारा विकास जो है वो बनता है, ठीक। ये एक बात थी इसकी। और इसमें ऐसा नहीं है कि फिफ्टी परसेंट ये करेगा हेल्प, फिफ्टी परसेंट ये हेल्प करेगा और हंड्रेड परसेंट आपका विकास हो जाएगा। कहीं पे कुछ परसेंट्स में हेरिडिटी ज़्यादा प्रभावित कर रहा होगा और कहीं कुछ परसेंट्स में एनवायरनमेंट ज़्यादा प्रभावित कर रहा होगा। नाइन्थ क्वेश्चन क्या है, which one of the following statement can not be attributed to Piaget's theory. इनमें से कौन सा एक वाक्य जो है, कथन जो है, वो पियाजेट की थ्योरी से नहीं एट्रीब्यूट किया जा सकता, उससे जोड़ा नहीं जा सकता, ये आपको बताना है। जहां पर भी can not वाले क्वेश्चन होंगे उन उस टाइम आपको अपने कान ज़रूर खड़े कर लेने हैं, क्योंकि उन उन क्वेश्चंस में गलती होने के चांसेस सबसे ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि कई बार हम उन चीज़ों को लेकर के कंफ्यूज हो जाते हैं। इवन क्वेश्चंस को हम ठीक तरीके से समझ नहीं पाते कि क्वेश्चन कहना क्या चाहता है, क्वेश्चन नहीं पूछ रहा होता है और हम हाँ में जवाब दे देते हैं, ठीक है। तो इसलिए जहाँ पे भी नॉट नॉट वाली बात आ रही हो वहाँ आपको अपने कान खड़े कर लेने हैं और क्वेश्चन को एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार पढ़ लेना है, ताकि आप क्वेश्चन को क्लियर कर लें और क्लियरली आपको समझ में आ जाए। ऑप्शंस क्या हैं, children act on the environment, जो बच्चे हैं वो अपने पर्यावरण पर काम करते हैं। तो एनवायरनमेंट की बात तो पियाजे करते ही थे, है ना, वो यही सीखते थे, कहते थे कि बच्चा जो है अपने एनवायरनमेंट से सीखेगा, अपने पर्यावरण से सीखेगा, अपने वातावरण से सीखेगा। उसके बाद बी ऑप्शन क्या है, development occurs in qualitative stages. हाँ, पियाजे ने अलग अलग स्टेजेस दे रखी हैं, चार स्टेजेस उन्होंने बता रखी हैं और उन चारों स्टेजेस में उन्होंने कहा है कि इन चारों स्टेजेस में बच्चों की जो डेवलपमेंट है वो होती है। चार स्टेजेस कौन सी हैं, एस पी सी एफ, इसकी जो शॉर्ट फॉर्म है वो मैं आपको बता रहा हूँ, एस पी सी एफ, ठीक है, एस पी सी एफ याद रखना। एस पी एस से सेंसरी मोटर स्टेज, ठीक है, सेंसरी मोटर स्टेज, पी से प्री ऑपरेशनल स्टेज, ठीक है, पी से प्री ऑपरेशनल, सी से कॉन्क्रीट ऑपरेशनल और एफ से फॉर्मल ऑपरेशनल, ठीक है। ये तीन चीजें तो ऑपरेशनल हैं, ठीक है, ये तीन चीजें ऑपरेशनल हैं और ये है सेंसरी मोटर, ठीक है। तो ये चार स्टेजेस बताई थी उन्होंने कि बच्चे जो है वो इन्हीं चार स्टेजेस के दौरान डेवलपमेंट करता है। सी ऑप्शन क्या है, children construct and use their knowledge about their world. बच्चे जो हैं वो अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं करते हैं और उसको दुनिया में प्रयोग करते हैं। ये बात भी बिल्कुल सही है, ऐसा भी उन्होंने कहा था पियाजे ने। पियाजे ने इसके साथ साथ और क्या कहा था, ये भी कहा था कि बच्चे जो हैं वो लिटिल साइंटिस्ट हैं, वो अपने ज्ञान का निर्माण खुद से करते हैं। तो ये कुछ बातें हैं पियाजे के बारे में जो आपको ध्यान रखनी है। तो शुरू की जब तीन बातें सही हैं तो ऑब्वियसली जो चौथी बात है वही बात हमारी गलत होगी। क्या कहती है चौथी बात, learning takes place through constant practice. तो ऐसी कोई बात उन्होंने नहीं की थी कि कांस्टेंट प्रैक्टिस से बच्चे सीखते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है, which one of the following is not the limitation of pre operational thought. अभी प्री ऑपरेशनल क्या है, मैंने अभी बताया, पियाजे की चार स्टेजेस हैं, एस पी सी एफ, ठीक है, एस पी सी एफ, और यहाँ पर जो पी है वही है हमारी प्री ऑपरेशनल थॉट, ठीक है, प्री ऑपरेशनल स्टेज। तो कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व संक्रियात्मक विचार की सीमा नहीं है। तो अब उन्होंने क्या बताया था, उन्होंने अलग-अलग स्टेजेस की अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक बताई। उन्होंने कहा कि भाई जो पहली स्टेज है, इस स्टेज के अंदर बच्चे के अंदर ये ये गुण आ जाते हैं। दूसरी स्टेज में बताया कि बच्चे के अंदर ये ये गुण आ जाएंगे। तीसरे में बच्चा ये ये चीज़ें कर पाएगा। चौथे में बच्चे ये ये चीज़ें कर पाएंगे। तो उन्होंने अलग-अलग स्टेजेस के अलग-अलग गुण बता रखे थे। तो ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा एक गुण दूसरी वाली स्टेज का नहीं है, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं क्या कहते हैं। ऑप्शंस में पहला ऑप्शन है इररिवर्सिबिलिटी। तो प्री ऑपरेशनल के अंदर इररिवर्सिबिलिटी नहीं आई, आ, मतलब इररिवर्सिबिलिटी होती है, यानी इस दौरान दो से सात वर्ष का ये टाइम होता है प्री ऑपरेशनल का, ठीक है। दो से सात वर्ष का जो ये टाइम पीरियड होता है, इस दौरान बच्चा चीज़ों को रिवर्स नहीं कर पाता, ठीक है। उसे ये चीज़ नहीं पता चल पाती है कि आ, रोटी को आटा बनाया जा सकता है और आटे को रोटी बनाई जा सकती है, मतलब वो उस, उस चीज़ को रिवर्सिबल रूप में नहीं सोच सकता। जैसे उसका भाई है तो वो उसका भाई है, वो चीज़ उसे समझ में आती है, लेकिन वो भी उसका भाई है, ये चीज़ उसको समझ में नहीं आती है। तो इररिवर्सिबिलिटी होती है उस दौरान, ये बात बिल्कुल ठीक है। टेंडेंसी, टेंडेंसी टू, टू कॉन्सेंट्रेट, यानी कि ध्यान केंद्रित करने की प्रवृत्ति, ये भी आ जाती है उस दौरान। ईगोसेंट्रिज्म होता है। ईगोसेंट्रिज्म का मतलब होता है कि अहम केंद्रिता, उनको ये लगता है कि ये चीज़ मेरी है और मेरी ही होनी चाहिए, ये बॉल मेरी है। अगर आपने देखा होगा इस दो से सात वर्ष का अगर कोई बच्चा है, उसकी मम्मी की गोदी में कोई और बच्चा जा कर के बैठ जाए या उसके खिलौने से कोई और खेल रहा है, तो वो उसको क्या बोलता है, मेरी मम्मी है, हटो इनकी गोदी में मैं बैठूंगा, या, या ये खिलौना सिर्फ मैं यूज़ करूंगा क्योंकि ये मेरा है। तो उस दौरान बच्चे के अंदर ईगोसेंट्रिज्म होता है, ठीक है। लेकिन ये जो एक चीज़ है डेवलपमेंट ऑफ सिंबॉलिक थॉट, ये सिंबॉलिक थॉट जो है ये लगभग लगभग बिल्कुल अंत में जाकर के डेवलप होना शुरू होता है, ठीक है। छः से सात वर्ष के दौरान जाकर के ये चीज़ डेवलप होनी शुरू होती है। तो ये चीज़ यहाँ पर हम कंसीडर करेंगे कि ये जो ऑप्शन है ये चीज़ इस दौरान नहीं होती, ठीक है। प्री ऑपरेशनल में सिंबॉलिक थॉट्स को हम काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये चीज़ लगभग लगभग अंत में जाकर के डेवलप होती है बच्चे के अंदर। सो क्वेश्चन नंबर टेन का जो ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है आपका यहाँ पर वो सी ऑप्शन है, development of symbolic thought. Question number eleven क्या कहता है, play has a significant role in the development of young children for the following reasons.
निम्नलिखित कारणों में से छोटे बच्चे के विकास में खेल की महत्वपूर्ण भूमिका होती है सिवाय किस चीज़, मतलब कोई एक चीज़ है जिसके सिवाय बाकी चीज़ें जो है हेल्पफुल हैं। दे एक्वायर, अब नॉट वाले क्वेश्चन, एक्सेप्ट वाले क्वेश्चन, ये सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि ये आपको कंफ्यूजन क्रिएट कर देते हैं और इनको आपको अलग से ध्यान लगा करके पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए एक्सेप्ट वाले क्वेश्चंस हो, नॉट वाले क्वेश्चंस हो, उनको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से आपको समझने की ज़रूरत है। क्या कहता है क्वेश्चन? फर्स्ट ऑप्शन क्या है? They acquire new skills and learn when to use. ठीक है, खेल से उनको क्या होता है, वो अलग अलग तरह के कौशल हासिल करते हैं और उसको कैसे यूज़ करना है ये बात उनको समझ में आती है। ये बात बिल्कुल ठीक है। They gain mastery over their body, खेलने से उनकी बॉडी में एक अपने शरीर पर महारत हासिल होती है, उनका जो गतिक विकास है, मोटर डेवलपमेंट है, कैसे दौड़ना है, ठीक तरीके से चलना, वो सारी चीज़ें उनको उस पर वो मास्टरी कर लेते हैं, उस पर वो महारत हासिल करते हैं अगर खेलते हैं बच्चे तो। बी ऑप्शन भी सही है। सी ऑप्शन क्या कहता है? It stimulates their senses, यह उनकी इंद्रियों को उत्तेजित करता है, ये भी ठीक है, उनकी जो सेंसेस हैं वो ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर पाती हैं अगर वो खेलते हैं। डी ऑप्शन क्या है? It is just a pleasant way to spend time, ये बस एक टाइम पास का तरीका है, सबसे अच्छा तरीका है टाइम पास का। तो ऐसा नहीं है कि जो खेल है वो टाइम पास का सबसे अच्छा तरीका है, तो ये ये चीज़ यहाँ पर गलत है और उन्होंने पूछा ही वही है जो गलत है। तो यहाँ पर उन्होंने यही पूछा था कि क्या चीज़ जो है इसमें से एक ऐसी चीज़ है जो प्ले से रिलेटेड हेल्पफुल नहीं है। तो यही एक बात हो गई कि प्ले जो है वो एक स्पेंड टाइम का, सिर्फ टाइम स्पेंड करने का एक जरिया नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन का डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है? Which one of the following question invites children to think critically. इनमें से कौन सा एक क्वेश्चन जो है वो बच्चे को क्रिटिकली सोचने में मदद करता है, यानी कि आलोचनात्मक सम आलोचनात्मक रूप से सोचने के लिए मजबूर करता है कि उनसे उनका जो थॉट प्रोसेस है वो और अच्छी तरीके से काम करेगा। क्या है क्वेश्चन? और फर्स्ट ऑप्शन क्या कहता है? What are the different ways in which we can solve this. एक प्रॉब्लम अगर आप बच्चे को देते हैं और उससे पूछते हैं कि कौन कौन से तरीके हैं जिससे हम इसे सॉल्व कर सकते हैं, अलग अलग तरीके सोचने की कोशिश करो, तो ऑब्वियसली ये चीज़ जो है उनको ज़्यादा सोचने में हेल्प करेगी। बी ऑप्शन क्या है? Do you know the answer to this. कोई एक क्वेश्चन दे दो और उससे पूछ लो कि हाँ क्या आपको उसका जवाब आता है, तो अगर आता हो तो बता देंगे, नहीं आता हो तो नहीं बताएंगे, तो इससे उनका दिमाग तो काम नहीं करेगा। ये चीज़ जो है मेमोराइजेशन की तरफ इशारा करती है। सी ऑप्शन क्या है? What is the right answer, इसका सही उत्तर क्या है। तो चार ऑप्शन भाई अगर आपने दे रखे हैं तो वो चारों में से कोई एक देख के सही बता देंगे, तो इससे उनकी जो सोचने की क्षमता है, जो क्रिटिकल थिंकिंग है, वो चीज़ ज़्यादा डेवलप नहीं होगी। ठीक है, ये ऑप्शन भी बेस्ट ऑप्शन हमारा नहीं है। डी क्या है? Can you think of a similar situation. ये ऑप्शन थोड़ा सही है कि जब आप उनको एक सिमिलर सिचुएशन सोचने को कहते हैं, ये मान लो आपने कुछ कहा और उससे कहा कि बेटा ऐसी ही एक और सिचुएशन, ऐसी ही एक और क्वेश्चन को बनाओ या ऐसा एक और आंसर क्रिएट करो, तो वो चीज़ जो उनको सोचने पर थोड़ा सा ज़रूर जोर देगी। लेकिन अगर आप उन्हें अलग अलग ज़्यादा ये जो क्वेश्चन है ये उनको ज़्यादा एक्सपोजर देगा। डिफरेंट वेज यानी कितने अलग अलग तरीके से आप इसको देख सकते हो, तो वहाँ पर ज़्यादा सोचने के चांसेस हैं, ज़्यादा आंसर आने के चांसेस हैं, ठीक है। सो ए ऑप्शन जो है वो ज़्यादा बच्चों को इनवाइट करता है क्रिटिकली सोचने पे बजाय कि डी, लेकिन डी ऑप्शन भी काफ़ी हद तक अच्छा ऑप्शन था अगर बाकी के ए ऑप्शन यहाँ पर नहीं होता तो। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है, which one of the following option best describes progressive education. इनमें से कौन सा एक ऑप्शन जो है वो प्रोग्रेसिव एजुकेशन को सबसे अच्छे तरीके से डिस्क्राइब करता है, बताता है। अब प्रोग्रेसिव एजुकेशन का मतलब है प्रगतिशील शिक्षा, जहाँ पर जहाँ पर क्या होता है जो कि चाइल्ड सेंटर्ड होती है और हर एक बच्चे को एक साथ लेकर लेकर के आगे बढ़ने की, उनको एक्टिवली पार्टिसिपेट करके आगे बढ़ने की कोशिश की जाती है, ठीक है। सो कौन सा इसमें से एक ऑप्शन है जो इसको आगे बढ़ाएगा? Project method, ability grouping and ranking. A option में तो रैंकिंग की बात हो रही है कि बच्चों को रैंक करो, एक दूसरे में के ऊपर कंपेयर करो कि कौन बच्चा ज़्यादा अच्छा है, कौन बच्चा बेकार है, तो ये चीज़ तो प्रोग्रेसिव एजुकेशन में नहीं होती है, ठीक है। बच्चों को रैंकिंग करना, सेग्रीगेट करना और उन, इस तरह के जो नेगेटिव वर्ड्स हैं ये चीज़ें वहाँ पर नहीं होती हैं। बी ऑप्शन कह रहा है लर्निंग बाय डूइंग, करके सीखना, ये चीज़ ठीक है। प्रोजेक्ट मेथड ये भी ठीक है, कोऑपरेटिव लर्निंग ये भी ठीक है। यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर सबसे सही ऑप्शन मुझे अभी तक नज़र आ रहा है। आगे देखते हैं, ये तीनों ही चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं। ये करके सीखने पर जोर दिया जा रहा है। प्रोजेक्ट मेथड जो है वो बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा खुद खुद मतलब अपने आप सीखने पे जोर देता है। कोऑपरेटिव लर्निंग में वो अलग अलग लोगों से सहयोग लेकर के सीखते हैं, तो वो भी अच्छी है। सी ऑप्शन क्या है, thematic units, regular unit test और रैंकिंग। यहाँ पे भी रैंकिंग रैंकिंग की बात हो रही है, यूनिट टेस्ट की बात हो रही है, तो ये चीज़ें इतनी बेस्ट नहीं है जितनी की बी है। डी क्या है, personalise learning, ability grouping, labelling student. Students को लेबल करने की बात जहाँ पर भी होगी, आप हमेशा एक नेगेटिव वर्ड है वो, बच्चे को कभी भी लेवल नहीं करना, ना ही उनको एबिलिटी ग्रुप्स में डिवाइड करना कि भाई तू अच्छा है, तू अलग ग्रुप, और ये बच्चे ज़्यादा मतलब ये बच्चे गधे हैं, इनको एक अलग ग्रुप, और ये रमेश सुरेश और सीता गीता अलग, ठीक है। ये चीज़ गलत है, ये चीज़ आपको नहीं करनी। सो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन आपका बी ऑप्शन है, जहाँ पर करके सीखने और कोऑपरेटिव लर्निंग, सहयोगात्मक शिक्षा की बात की जा रही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कहता है, which one of the following statement about progressive education explain education is life itself. शिक्षा ही जीवन है, इनमें से कौन सी एक बात बताती है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ए ऑप्शन क्या है, life is a true educator, जीवन एक सच्चा शिक्षक है, ये बात ठीक है, लेकिन आगे देखते हैं option. School education should continue as long as possible, स्कूली शिक्षा को लंबे समय तक जारी रखना चाहिए, ज़िंदगी भर बच्चा स्कूल ही पढ़ता रह जाएगा, बाकी के बाकी के काम भी तो होते हैं ज़िंदगी में।
एजुकेशन का मतलब ये नहीं है कि बच्चे को पूरे ज़िंदगी स्कूल में ही भेजना है। सी ऑप्शन क्या कहता है, तो ये ऑप्शन तो आपका बी ऑप्शन तो बिल्कुल ही अटपटा है। Schools are not required, children can learn from their life experiences. School की ज़रूरत ही नहीं है भैया, बच्चा अपनी लाइफ एक्सपीरियंस से, से ही सीख लेगा और उसको जो स्कूल जो है वो एक अलग तरह का एक्सपीरियंस ही तो प्रोवाइड करता है, है ना। जब एक एक्सपोजर मिलता है ना, एक सोसाइटी में जा रहा है, वहाँ अलग अलग तरह के बच्चे मिल रहे हैं, अलग अलग तरह की सेटिंग्स हो रही हैं, अलग अलग तरह के रूम्स हैं, कि कभी एक्टिविटी कर रहा है, कभी कुछ सीख रहा है, कभी कहीं ले जा रहे हैं उसे, तो वो एक्सपीरियंस ही तो मिलता है। जो स्कूल है वो ज़्यादा बेहतर एक्सपीरियंसेस देता है बच्चे को। सो बी ऑप्शन और सी ऑप्शन गलत है। डी ऑप्शन क्या है, education in school should reflect the social and natural world. स्कूलों में जो शिक्षा है वो सामाजिक और प्राकृतिक दुनिया को प्रतिबिंबित करती है। बिल्कुल सही बात है कि जो एजुकेशन स्कूल में दी जा रही है वो स्कूल जो है ना वो एक सोसाइटी का मिनी स्ट्रक्चर है, एक मिनी रूप है। जैसे मिनी डोरेमोन होता है ना कि बड़ा वाला डोरेमोन जो काम करेगा उसका एक छोटा रूप होता है मिनी डोरेमोन, वो काम कर सकता है लेकिन बहुत थोड़े लेवल पे। तो उसी तरीके से पूरे समाज का एक रूप होता है स्कूल, वो पूरे समाज को दिखाता है और प्राकृतिक दुनिया का एक आईना जैसा है, उसके जैसा है, ठीक है। सो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन जो है वो आपका यही है, D option. Question number 15 क्या कहता है, which one of the following can be considered as a contribution of Kohlberg theory. इनमें से कौन सी एक कोलबर्ग थ्योरी की कंट्रीब्यूशन यानी उनके योगदान के रूप में हम कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, ए ऑप्शन कह रहा है his belief is that children are moral philosopher. उनका मानना है कि बच्चे जो हैं वो नैतिक दार्शनिक हैं, ऐसा ऐसा तो उन्होंने कोई बात नहीं कही थी। बी ऑप्शन क्या है, his theory has supported an association between cognitive maturity and moral maturity. ये बात है कि उनका जो सिद्धांत है वो ये बताता है कि जो बच्चे हैं वो संज्ञानात्मक रूप से परिपक्व कब हो पाएंगे, जब वो नैतिक रूप से परिपक्व होंगे, ठीक है। मतलब इन दोनों को आपस में इंटर रिलेटेड उन्होंने बताया। अगर बच्चा संज्ञानात्मक रूप से परिपक्व है तो उसके अंदर नैतिक परिपक्वता भी आ जाएगी, और अगर उसके अंदर नैतिक परिपक्वता आ रही है तो उससे उसका संज्ञान भी विकसित होगा। तो ये उनका सिद्धांत बताता है, ठीक है। यानी कि ये दोनों चीजें जो है आपस में इंटर रिलेटेड हैं, ये उनका सिद्धांत बताता है। सी ऑप्शन क्या है, the theory has elaborate testing procedure, सिद्धांत में विस्तृत परीक्षण की प्रक्रियाएं, ये चीज़ें तो बेकार हैं। डी ऑप्शन क्या है, it establishes a clear relationship between moral reasoning and action. ये यह जो है नैतिक तर्क और क्रिया के बीच एक स्पष्ट संबंध स्थापित करता है। ये बात बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि जो कोलबर्ग ने अपनी स्टेजेस दी हैं, कोलबर्ग ने अपनी छह स्टेजेस दी हैं। कोलबर्ग की थ्योरी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है, अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ रखी CTET के लिए तो प्लीज़ एक बार ज़रूर जाके इसे पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इन्होंने इसके अंदर छह स्टेजेस बता रखी हैं।
अब उन्होंने क्या ये छह स्टेजेस किस बेसिस पे बताई थी? अलग अलग बच्चों से उन्होंने कुछ सवाल पूछे और उसके बेसिस पे जैसा बच्चों ने आंसर दिया, जैसा उन्होंने उत्तर दिया, ठीक है, उस बेसिस पर उन्होंने स्टेजेस को डिवाइड कर दिया। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था कि बच्चों ने वो चीज़ रियल लाइफ में परफॉर्म की थी, ठीक है, रियल लाइफ में किया था उसे, वो एक्शन भी हुआ था, इस चीज़ पे उन्होंने, मतलब वो चीज़ नहीं हुई थी उनकी थ्योरी में। उन्होंने बस बच्चों से कुछ क्वेश्चन पूछा सिचुएशन बेस्ड, जैसे मान लो उन्होंने इस तरीके के क्वेश्चन पूछे कि आपको एग्ज़ाम देने जाना है और रास्ते में कोई एक्सीडेंट हो गया तो आप अपना एग्ज़ाम ज़्यादा ज़रूरी समझेंगे या उस बंदे को एक्सीडेंट जिसका हुआ है उसको आप ले जाना ज़्यादा ज़रूरी समझेंगे। अब आप हो सकता है कहें कि भाई मैं उस इंसान को हॉस्पिटल लेके जाऊंगा, लेकिन आपके सामने और भी सिचुएशंस है, मान लो कि अब आपको वो एग्ज़ाम एज लिमिट क्रॉस होने वाली है और अब वो एग्ज़ाम दोबारा नहीं देने को मिलेगा, या और भी ऐसी कोई सिचुएशन आ गई कि आप छोड़ ही नहीं सकते एग्ज़ाम। तो ऐसी सिचुएशंस उन्होंने बच्चों को दी थी और उसके बेसिस पे उन्होंने आंसर्स लिए थे और उसी के बेसिस पे उन्होंने स्टेजेस दे दी। तो उन्होंने कोई एक्शन नहीं किया था, सिर्फ नैतिक तर्क को जांचने का प्रयास किया था। तो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन जो है वो यही सही है इनके बारे में कि इनकी जो थ्योरी है वो कॉग्निटिव मैच्योरिटी और मोरल मैच्योरिटी को एसोसिएट करती है, उसके बीच में संबंध को बताती है, दर्शाती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कहता है? The zone of proximal development refers to, समीपस्थ विकास का क्षेत्र संदर्भित करता है। अब समीपस्थ विकास का क्षेत्र क्या है ये आपको अगर आपने पिछले सेशन देखेंगे तो आपको बिल्कुल पता होगा। वाइगोत्स्की की थ्योरी है, ठीक है, वाइगोत्स्की की जो थ्योरी है उसमें उन्होंने कुछ चीज़ों के बारे में बात की है, ये उनकी थ्योरी से आया हुआ है। उन्होंने एस सी एल के बारे में बात कर रखा है, उन्होंने Z P D, Z P D और स्काफ फोल्डिंग के बारे में बात कर रखा है। सारी चीज़ों को यहाँ पर लिखना पॉसिबल नहीं मेरे लिए, ठीक है, मैं माउस के थ्रू ये चीज़ लिख रहा हूँ, ठीक है। उन्होंने जेड पी डी के बारे में बात किया है, उन्होंने स्काफ फोल्डिंग के बारे में बात किया है और उन्होंने एस सी एल के बारे में बात किया। अब क्या चीज़ें होती हैं ये, उन्होंने एम के ओ के बारे में भी बात किया, एम के ओ, ठीक है, M K O more knowledgeable other. अब ये चीज़ें होती क्या हैं, ये चीज़ें डिटेल में आपको तब पता चलेंगी जब आप उनकी थ्योरी को एक बार जा करके पढ़ लोगे, ठीक है। तो उन्होंने क्या कहा कि बच्चा जो है वो सबसे ज़्यादा मतलब कैसे सीखता है, वो सामाजिक अंतःक्रिया, कल्चर और लैंग्वेज, इन तीनों से वो चीज़ सीखता है, ठीक है। और ZPD है, ZPD उन्होंने बताया कि यह वो दायरा है जिस दायरे के अंदर बच्चे का विकास संभव है, ठीक है। अब बच्चे का विकास का एक दायरा तो होगा ही ना कि हाँ बच्चे का एफर्ट जो है, जो बच्चा कर सकता है वो यहीं तक कर सकता है, इससे ज़्यादा उसकी अभी क्षमता नहीं है। तो वो जो क्षमता है जो उस क्षेत्र को दर्शाती है कि बच्चे की क्षमता यहाँ तक है, वो क्षमता कहलाती है समीपस्थ विकास का क्षेत्र, यानी कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, जहाँ तक बच्चे का विकास हम कर सकते हैं।
अब ऑप्शंस क्या कहते हैं, the point in learning where support can be withdrawn, सीखने का वह बिंदु जब समर्थन वापस लिया जा सकता है। उसके बाद अगला क्या है, the phase when maximum development is possible, एक वो टाइम, वो चेहरा जब जहां तक मैक्सिमम डेवलपमेंट जो है वो पॉसिबल है। उसके बाद अगला क्या कहता है, the developmental phase when a child takes completely responsibility for learning, विकास का वह चरण जब बच्चा सीखने की पूरी जिम्मेदारी ले लेता है। ये बात तो थोड़ी ज़्यादा ही अटपटी हो गई। डी ऑप्शन क्या है, a context in which children can almost perform a task on their own with the right level of support. ये है एग्जैक्ट डेफिनेशन ZPD की, ठीक है। ये डेफिनेशन अच्छी तरीके से समझ लीजिए। डी ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है और यही एग्जैक्ट डेफिनेशन है ZPD की, यानी कि वो कंटेक्स्ट, वो संदर्भ जहां बच्चा लगभग अपने आप हर वो काम कर सकता है with the right level of support, यानी कि उसे थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाए तो वो चीज़ वो वहां पर परफॉर्म कर सकता है। वो दायरा होता है हमारा ZPD, ठीक है, वो दायरा होता है हमारा ZPD, यानी कि जहां पर वो थोड़ी बहुत समर्थन के साथ, थोड़े बहुत मदद के साथ अपने दम पर उस कार्य को कर सकता है, उस दायरे को, उस क्षमता को कहते हैं समीपस्थ विकास का क्षेत्र, यानी कि zone of proximal development. Question number 16 का डी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 17 क्या कहता है, एन एंड्रोगाइनस पर्सनैलिटी। ये क्वेश्चन जो है सबसे यूनिक क्वेश्चन है जो मैंने अभी तक के सेट्स में देखा है कि एक उभयलिंगी व्यक्तित्व क्या होता है। अब उभयलिंगी व्यक्तित्व के बारे में हमने जल्दी साइकोलॉजी के बारे में उतना नहीं पढ़ा होता, तो in psychology androgynous refers to individual with strong personality trait associated with both sexes. ये ऐसे व्यक्ति होते हैं जो इन जिनके अंदर दो, इनकी पर्सनैलिटी में दोनों महिला और पुरुष दोनों के ट्रेट्स दिखाई देते हैं, ठीक है। ये दोनों के ट्रेट्स को अपनी पर्सनैलिटी में शो करते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हमारी सोसाइटी में हैं जो दोनों के ट्रेट्स को शो करते हैं अपनी पर्सनैलिटी में। कंबाइनिंग टफनेस एंड जेंटलनेस, जैसे एक तरफ उनके अंदर टफनेस भी होगी, दूसरा जेंटलनेस भी होगी, मतलब इस तरीके से जो अलग-अलग गुण हैं उनके बिहेवियर में वो चीज़ उनको, वो चीज़ उस चीज़ को वो शो करते हैं। सो, क्या है इसके ऑप्शन? समाज में प्रचलित रूढ़िवादी लिंग भूमिकाओं का पालन करता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। स्त्री लक्षणों वाले पुरुषों को संदर्भित करता है, ऐसा भी नहीं है कि ऐसे पुरुष जिनके अंदर स्त्री वाले लक्षण हो। आमतौर पर मर्दाना और स्त्री लक्षण माने जाने वालों का संतुलन, हाँ ये ऑप्शन करेक्ट है कि इस तरह की जो पर्सनैलिटी है उनके बीच में एक बैलेंस होता है, ठीक है। वो अपनी पर्सनैलिटी में एक बैलेंस क्रिएट करते हैं जो मैस्कुलाइन और फेमिनाइन दोनों ट्रेट्स को शो कर रहा होता है बराबर रूप से, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो आ, कोई एलजीबीटी कम्युनिटी के हों या गे हों, मतलब जो भी हों वो एक आ, उनके सेक्स की बात यहाँ पर नहीं हो रही है, ठीक है। वो एक पर्सनैलिटी की बात हो रही है कि एक इंडिविजुअल जो है, ठीक है, एक ऐसा इंडिविजुअल जो अपने अंदर मर्दाना और स्त्री दोनों लक्षणों को एक बराबर संतुलन रूप में दर्श, प्रदर्शित कर रहा है, दिखा रहा है, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर 17 का जो करेक्ट ऑप्शन है वो सी ऑप्शन यहाँ पर सबसे सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 18 क्या है? Children acquire gender gender roles through all the following except. जो बच्चे हैं वो हर जगह से जेंडर रोल्स को एक्वायर करते हैं, इनमें से किसी एक को छोड़ करके। तो इनमें से कौन सी ऐसी चीज़ है जहाँ से जो बच्चे हैं वो जेंडर रोल्स को एक्वायर नहीं करते? ऑब्वियसली जो हमारा मीडिया है वो तो जेंडर रोल्स को एक्वायर कर, कराता ही कराता है। मीडिया हो गया, समाजीकरण हो गया, हमारा कल्चर हो गया, ये चीज़ें जो हमें जेंडर रोल्स के बारे में बताती हैं, इनसे हमारा जो जेंडर रोल है वो डिफाइन होता है। मीडिया में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो एंटरटेनमेंट की चीज़ें हैं या मूवीज़ हैं, अलग-अलग तरह की जो चीज़ें हैं वो सारी वहाँ से जेंडर रोल्स के बारे में दिखाया जा रहा होता है डेली डेली। महिलाएं भाई घर में काम कर रही हैं, पुरुष बाहर जा रहे हैं, या इस तरह के बहुत सारे काम जो मीडिया में अक्सर हम देखते रहते हैं जो जेंडर रोल्स को दिखाते हैं। समाज तो पूरी तरह से इस चीज़ को बताता ही है कि समाज में भाई महिलाओं को ये काम करना है, पुरुषों को ये काम करना है, वो चीज़ तो दिखाई दी है। कल्चर भी इन चीज़ों को शो करता है, लेकिन ट्यूटरिंग यानी ट्यूशन, आप किसी को पढ़ा रहे हैं, किसी को शिक्षा दे रहे हैं, तो वो चीज़ इस चीज़ को शो नहीं करती कि वहाँ पर जेंडर रोल मैटर कर रहा है, ठीक है। ट्यूशन में ये चीज़ मैटर नहीं करती जेंडर रोल्स की बहुत ज़्यादा हद तक। बाकी है तो वो भी एक सोसाइटी का हिस्सा ही, तो कुछ ना कुछ प्रभाव तो वहाँ पर भी होगा। सो बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर यही है, ट्यूटर, ठीक है। बाकी के ऑप्शन जो है सीधे तौर पर जेंडर रोल्स को डिपेक्ट करते हैं, उसको शो करते हैं, उसको दिखाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? One of the critique of the standardized test has been that. इनमें से मानकीकृत परीक्षण की एक आलोचना कौन सी है? ऑप्शन क्या है? They do not give a clear picture of child's ability. ये जो है बच्चों की एबिलिटी की एक क्लियर पिक्चर नहीं देते हैं। आगे देखते हैं, they represent largely largely the mainstream culture and are therefore biased. जो मानकीकृत परीक्षण है यानी स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट का मतलब है कि सभी को एक ही स्टैंडर्ड का टेस्ट दिया जा रहा है, ठीक है, एक ही मानक पर निर्धारित परीक्षण सबका दिया जा रहा है। तो इसकी एक आलोचना बतानी है सबकी, ठीक है, इस बात की एक आलोचना क्या है। सो बी ऑप्शन हमें थोड़ा सही लग रहा है कि भाई आ, ये सबको एक ही तराजू में तौल देता है, ठीक है, इसलिए ये जो है बाइस्ड है, इसलिए ये पक्षपात करता है। ऑब्वियसली सही बात है कि भाई अलग अलग बच्चे हैं तो सबकी सोचने समझने की क्षमता अलग है, सबकी याद करने की क्षमता अलग है, हर एक बच्चा अपने आप में अलग है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं, तो सबको एक ही तरह का टेस्ट देना तो ऑब्वियसली पक्ष पक्षपात होता है ये, ठीक है। आगे ऑप्शन ऑप्शन देखते हैं।
Their language is difficult to understand, इनकी भाषा समझने में मुश्किल है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आ, ऐसा कुछ नहीं है कि भाई जो मानकीकृत परीक्षण है वो समझ में ही नहीं आते। डी ऑप्शन क्या कहता है, the test can not be administered on the large population. इस तरह के जो परीक्षण है वो ज़्यादा बड़े आ, उस पे क्षेत्र में नहीं किए जा सकते, ऐसा भी कुछ नहीं है। बहुत बड़े बड़े एग्जाम्स होते हैं जिसमें लाखों लोग फॉर्म भरते हैं, ठीक है। सो बी ऑप्शन यहाँ पर सबसे सही बात है कि ये जो है सबको एक ही तराजू में तौल देते हैं और इसीलिए ये बाइस्ड है, ये पक्षपाती है। सो यही इसकी सबसे सही और कड़ी आलोचना है कि जो परीक्षा हम देते आए हैं सालों भर से, जो हमारे एजुकेशन सिस्टम में होती है कि सबको एक ही परीक्षा देनी होती है, जबकि हर एक व्यक्ति अलग-अलग, ठीक है, हर एक व्यक्ति की अलग-अलग एबिलिटीज़ हैं, उसके बावजूद भी सबको एक ही परीक्षा देनी पड़ती है, एक ही टेस्ट से गुजरना पड़ता है। सो क्वेश्चन नंबर 19 का बी ऑप्शन सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 20 क्या है, the theory of multiple intelligence says. Multiple intelligence का जो सिद्धांत है वो है हॉवर्ड गार्डनर का सिद्धांत। अगर आपने अभी तक इसे नहीं पढ़ा तो इसे ज़रूर पढ़ लेना। हावर्ड गार्डनर ने इससे पहले, हावर्ड गार्डनर से पहले जो लोग हैं वो ये बताते थे कि जो बुद्धि है, जो इंटेलिजेंस है, वो एक सिंगल एंटिटी है, ठीक है, एक सिंगल एंटिटी है, एक सिंगल चीज़ है। लेकिन हावर्ड गार्डनर ने बताया कि हर एक व्यक्ति की अलग-अलग इंटेलिजेंस होती है और इस बेसिस पे उन्होंने आठ प्रकार की बुद्धि बताई, ठीक है। उन्होंने बताया कि आठ प्रकार की बुद्धि होती है और ये हर एक व्यक्ति में ज़रूरी नहीं है कि आठों की आठों बुद्धि हर एक व्यक्ति में हो। किसी के अंदर कोई किसी प्रकार की बुद्धि ज़्यादा होगी, किसी के अंदर किसी प्रकार की बुद्धि ज़्यादा होगी। ये बताया हावर्ड गार्डनर ने। अब क्वेश्चन क्या है, the theory of multiple intelligence says that, क्या कहता है बहुबुद्धि सिद्धांत? ऑप्शन क्या है, intelligence can be multiplied with effective effective pedagogy. ये बात तो नहीं सही है कि ऐसा कुछ उन्होंने कहा हो। थ्योरी क्या कहती है, बी का ऑप्शन, बी ऑप्शन क्या है, intelligence can be rapidly accelerated. ये भी बात थ्योरी से रिलेटेड नहीं है, मैंने अभी आपको बताया कि थ्योरी क्या कहती है। सी ऑप्शन क्या है, intelligence can be several kind. ये ऑप्शन सही लग रहा है कि जो इंटेलिजेंस है वो अलग-अलग प्रकार की हो सकती है। डी ऑप्शन क्या है, the theory of multiple intelligence says paper pencil test are not helpful. ये ऑप्शन भी नहीं सही है। तो यहाँ पर सही, सबसे सही ऑप्शन यही है कि जो इंटेलिजेंस है वो अलग-अलग प्रकार की हो सकती है, ठीक है। बहुबुद्धि सिद्धांत यही कहता है कि बुद्धि जो है वो कई प्रकार की हो सकती है। क्वेश्चन नंबर सी का, क्वेश्चन नंबर बीस का सी ऑप्शन सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर डी का क्या है ऑप्शन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस का सही ऑप्शन क्या है ये देखते हैं।
A teacher can utilize both assessment for learning and assessment of learning. अब ये दो चीज़ें एक नई चीज़ हैं, असेसमेंट फॉर लर्निंग और असेसमेंट ऑफ लर्निंग। और एक चीज़ और होती है, सीखने के लिए आकलन, सीखने का आकलन और सीखने के बाद आकलन, सीखने का आकलन, ठीक है। ये तीन चीज़ें होती हैं, असेसमेंट फॉर, ऑफ और एन, फॉर, ऑफ और एन, ये तीन चीज़ें होती हैं। एज, सॉरी एज, एन नहीं एज, फॉर, ऑफ और एज, ये तीन प्रकार की असेसमेंट होती हैं। अब इसके बारे में अगर आपने अभी तक ना पढ़ा हो तो ज़रूर इसे अपनी लिस्ट में शामिल, शामिल कर लेना और इसे जा कर के पढ़ लेना एक बार बहुत अच्छे से, ठीक है। अब असेसमेंट फॉर लर्निंग का मतलब है कि सीखने के लिए आकलन। आपको कोई चीज़ सीखनी है, मान लो मैं बच्चों को क्लास में गया और मुझे पढ़ाना है कोई चैप्टर, अब उससे पहले उन्हें कितना आता है वो सिखाने के लिए, ठीक है, आपको इस वर्ड पे ध्यान रखना है, वो सिखाने के लिए पहले मैं उनसे उनका आकलन करूंगा, उनका असेसमेंट करूंगा कि उनको कितना आता है, ठीक है, क्या चीज़ उनको आती है। तो ये है सीखने के लिए आकलन। जब मैं उनको कुछ सिखाने के लिए पहले उनका असेसमेंट करता हूँ तो वो हो गया सीखने के लिए आकलन। सीखने का आकलन मतलब जो कुछ भी आप सीख चुके हैं, जो कुछ भी आप सीख चुके हैं उसका आकलन करना। इसका एग्जाम्पल है आपका, अ, जो आपके एसे टेस्ट, टेस्ट होते हैं, यानी कि, अ, यून, जो साल के अंत में जो परीक्षा होती है, जो ये जांचती है कि आपने कितना सीख लिया है, वो है असेसमेंट ऑफ लर्निंग, ठीक है। अब असेसमेंट एज लर्निंग क्या होता है? सीखने के दौरान आकलन। सीखने के दौरान जो आकलन होता है वो होता है सीख, अ, असेसमेंट एज लर्निंग, ठीक है। ऑप्शन क्या, अब क्वेश्चन क्या कहता है, a teacher utilize both assessment for learning and assessment of learning. इन तीनों चीज़ों को एक बार ज़रूर ध्यान से और समझ लेना जा करके अच्छे से एक बार, ठीक है। Assessment of learning, monitor children's progress and set appropriate goal to fill their learning gaps. ये बात बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं, बच्चों की प्रगति की निगरानी करते हैं हम असेसमेंट से और उनके सीखने के अंतराल को, यानी जहाँ पर कमी रह गई है उस, उस कमी को, अ, भरने के लिए उचित लक्ष्यों का निर्धारण करने के लिए ये चीज़ें, दोनों चीज़ें उपयोग में लाई जाती हैं। Known know the children's progress and achievement level, बच्चों का अचीवमेंट लेवल जानना ये बात भी ठीक है, लेकिन ए ऑप्शन यहाँ पर ज़्यादा बेहतर है कि, अ, जहाँ कमी रह गई है उस कमी को पूरा भी तो करना है, सिर्फ उनकी प्रोग्रेस को जानना ही नहीं है, उस कमी को पूरा भी करना है। सी ऑप्शन क्या कहता है, know the learning needs of children child and select teaching strategy accordingly. बच्चे की जो प्रॉब्लम है, ठीक है, जो उनकी सीखने की ज़रूरतें हैं उसको जानना और उसके हिसाब से एक अच्छी स्ट्रैटेजी को फॉलो करना। ये ऑप्शन भी सही लग रहा है। यहाँ पर देख रहे हो कि सारे के सारे ऑप्शन ही एकदम सही ऑप्शन लग रहे हैं। डी ऑप्शन क्या है, assess child's performance as at periodic interval and certify his her performance. ये ऑप्शन बेकार है कि इसका रू इसका मकसद सिर्फ ये नहीं होता कि बच्चे की परफॉर्मेंस को जानना है और उनको सर्टिफाई करना है कि भाई तुमने इतना सीख लिया, तुमने इतना सीख लिया। उनको सिर्फ सर्टिफिकेट बांटना इसका उद्देश्य नहीं है, ठीक है। सो डी ऑप्शन तो आपका यहाँ पर हट जाता है और यहाँ पर इस हिसाब से सबसे सही ऑप्शन जो क्वेश्चन में दिया हुआ है ऑफिशियल आंसर, वो आपका ए ऑप्शन यहाँ पर सबसे करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। हालांकि ये तीनों ही बातें हमें देखने में सही लग रही थी, लेकिन अब यहाँ पर अपने आप को, अपनी सोच को चलाना है कि आप अपनी सोच के हिसाब से सबसे सही चीज़ आपको क्या लग रही है। तो लर्निंग के लिए, ठीक है, सीखने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ यही है कि बच्चे की प्रोग्रेस को जानना है और अप्रोप्रिएट गोल्स निर्धारित करने हैं और जहाँ कमी रह गई है उस कमी को पूरा करने के लिए शिक्षा हमें आगे देनी है। सो सारी बात को ये जो फर्स्ट ऑप्शन है ये करेक्ट अपने आप में समेट रहा है, इसलिए ये सबसे ऑप्शन सही ऑप्शन हमारा लग रहा है। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कहता है, बस एट क्वेश्चंस और आपके बचे हैं, उसके बाद आज की ये क्लास यहीं पे ओवर होगी। और चैनल को यार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, इतने सारे एफर्ट्स लगाने के लिए मुझे भी बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तो प्लीज़ मेरे एफर्ट्स के लिए आप मेरे को सपोर्ट ज़रूर करना, ठीक है। और वीडियो को लाइक करना हो तो वो भी आप कर देना। मेरी इतनी आदत नहीं है कि मैं बीच बीच में बार बार आपको इन चीज़ों के लिए बोलता रहूँ, बट फिर भी बिना बोले यार आप करते भी नहीं हो। <laughs> सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही हो तो दूसरों को शेयर भी करना, क्योंकि CTET का एग्ज़ाम के लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, कॉन्सेप्ट को पढ़ने से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, वो पी वाई क्यूज़ को लगाना है, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के थ्रू आप बिना कॉन्सेप्ट पढ़े भी अपना एग्जाम क्रैक कर सकते हो, सच में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कहता है, which one of the following is not related to the continuous and comprehensive evaluation. इनमें से कौन सी एक चीज़ जो है वो कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्युएशन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन से संबंधित नहीं है, ठीक है, नहीं है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ऑप्शंस पढ़िए, ऑप्शंस देखते हैं। ए ऑप्शन क्या है, it is useful to label children as slow, poor और इंटेलिजेंट। अब ये बात यहाँ पर गलत है, लेकिन तुमसे यही पूछा गया है कि गलत कौन सी है, ठीक है। आगे देख लेते हैं एक बार फिर भी। It has been mandate by the right to education act of India. ये जो है सी सी ई जो है, C C E comprehensive continuous and comprehensive evaluation, ये किसके द्वारा लागू किया गया था? भारत के शिक्षा अधिकार अधिनियम के द्वारा लागू किया गया था, अनिवार्य किया गया था, ठीक है, ये बात तो बिल्कुल सही है। <clears throat> सी ऑप्शन क्या है, it is an integral part of teaching learning process, ठीक है, यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक अभिन्न अंग है, ये भी ठीक है। डी ऑप्शन क्या है, it focus on a child's achievement in different learning areas, ये बच्चों की अचीवमेंट पर फोकस करता है, ये भी बात ठीक है। सो यहाँ पर यही एक सबसे गलत बात है, क्योंकि आपसे पूछा ही यही था कि जो गलत है वो बताइए। सो यही यहाँ पर गलत है कि बच्चों को लेवल करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईसवें का ए ऑप्शन गलत है। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या है, giftedness in children can be attributed to, बच्चों में प्रतिभा को जोड़ा जा सकता है, ठीक है, प्रतिभाशाली बच्चे जो होते हैं उनको किस चीज़ से जोड़ा जा सकता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो एक डिसिप्लिन रूटीन जिनका होगा वो गिफ्टेड होगा, या फिर interplay between heredity and environment, ये जो है गिफ्टेडनेस जो है वो आनुवांशिकता और पर्यावरण के बीच में एक इंटरप्ले है, उसका एक परस्पर क्रिया के द्वारा ये चीज़ आती है बच्चों में। ये, ये ऑप्शन यहाँ पर सही लग रहा है, सॉरी मैंने यहाँ पर क्रॉस लगा दिया, बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। आगे और देखते हैं, अ रिसोर्स रिच एनवायरनमेंट, एक संसाधन संपन्न वातावरण। गिफ्टेडनेस जो है वो सिर्फ एनवायरनमेंट का रोल नहीं है, ठीक है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको बच्चे को अगर बहुत अच्छा एनवायरनमेंट दे दिया जाए और बच्चा मतलब मेंटली उतना तेज नहीं है, उतना उसका आईक्यू लेवल उतना अच्छा नहीं है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो गिफ्टेड बन जाएगा, ठीक है। तो गिफ्टेड के लिए दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट, सक्सेसफुल पेरेंट्स भी मैटर नहीं करते, यहाँ पर दोनों चीज़ें बराबर रूप से मैटर करती हैं, वो है एनवायरनमेंट और हेरिडिटी। एक तो पेरेंट्स भी से मिले हुए जीन्स भी उतने ही बेहतर हों कि भाई पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा समझदार हैं, बहुत उनका आई I Q level बहुत अच्छा है, वो उनका दिमाग का स्तर बहुत, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, मैच्योर हैं, ठीक है। उसके साथ साथ वो बहुत अच्छा एनवायरनमेंट भी दे रहे हैं बच्चे को, तो इस तरीके का जो बच्चा है वो प्रतिभावान बनता है, गिफ्टेडनेस, गिफ्टेडनेस आती है उसके अंदर। सो क्वेश्चन नंबर तेईस का जो करेक्ट ऑप्शन है वो बी ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या कहता है, children coming from socio economical disadvantage background needs a classroom environment which, जो सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से जो बच्चे आते हैं उनके लिए कौन से वातावरण की आवश्यकता है। ए ऑप्शन क्या है, categorize children based on their abilities, categorize करने की बात कर रहा है, उनको अलग अलग करने की बात कर रहा है, सेग्रीगेट करने की बात कर रहा है, तो ऑब्वियसली ऑप्शन गलत है। Teacher teaches them good behaviour, जो उनको सही व्यवहार सिखाए, ऐसा माना जाए कि वो सही व्यवहार नहीं कर सकते, उनको सही व्यवहार सिखाने की ज़रूरत है, ये ऑप्शन भी बेकार है। सी ऑप्शन क्या है, values and uses their cultural and linguistic knowledge, उनकी वैल्यू करे और उनकी जो कल्चरल और लिंग्विस्टिक यानी जो उनका सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान है उसका प्रयोग किया जाए, तो ये ऑप्शन सही लग रहा है। डी ऑप्शन क्या है, discourage the use of their language so that they learn the mainstream language, उनको डिस्करेज किया जाए कि वो अपनी भाषा का प्रयोग ना करें, ये ऑप्शन भी बिल्कुल गलत है। कभी भी आपको बच्चा कोई भी लैंग्वेज बोलो, किसी भी लैंग्वेज का यूज़ कर रहा हो, आपको उसे डिस्करेज नहीं करना, ये आपका एनसीएफ कहता है, ठीक है। तो बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर सी ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर चौबीसवें का। क्वेश्चन नंबर पच्चीस कहता है the intervention needed for creative and talented children in classroom rest on, कक्षा में रचनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप किस चीज़ पर आधारित है।
उन्हें, उन्हें अलग-अलग बच्चों की, अ, बच्चों को पढ़ाने की रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देनी चाहिए, है ना, जो क्रिएटिव और टैलेंटेड बच्चे हों। ऐसा, ऐसा नहीं करना है भाई, टीचर की जिम्मेदारी होती है हर एक बच्चे को संभालना, ये नहीं कि आप बच्चों के ऊपर वो चीज़ जिम्मेदारी डाल दें। बी ऑप्शन क्या है, use customise and stimulating instruction, instructional method by the teacher. इस तरह के जो बच्चे होते हैं क्रिएटिव और टैलेंटेड बच्चे, उन्हें अलग से ध्यान देने की ज़रूरत पड़ती है। तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही है कि बच्चों को, इस तरह के बच्चों को अलग से इंस्ट्रक्शन देना पड़ता है, ठीक है, अलग से उनके लिए कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें करनी, चीज़ें करनी पड़ती हैं ताकि वो और ज़्यादा बेहतर होके निखर पाएँ, उनका जो टैलेंट है वो और ज़्यादा डेवलप हो पाए और ज़्यादा क्रिएटिव हो पाए। वो उनको एक्स्ट्रा टाइम देने की ज़रूरत है, ऐसी कोई बात नहीं है, नॉर्मल क्लासरूम सेटिंग में ही उनका आ, मतलब उन पर ध्यान दिया जा सकता है। बीइंग अफेक्शनेट टुवर्ड देम, और उनकी तरफ स्नेही रहो, ये कोई बात नहीं है, सभी को एक साथ एक समान हमें मानना है, ऐसा नहीं है कि जो टैलेंटेड होगा, जो क्रिएटिव होगा उसकी तरफ ही हमें ध्यान देना है। सो बी ऑप्शन जो है वो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन है कि इन इस तरह के बच्चों को हमें कस्टमाइज्ड और स्टिमुलेटिंग इंस्ट्रक्शंस देने की ज़रूरत है, मतलब उनको अलग से थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, अलग से उनके लिए कुछ चीज़ें करने की ज़रूरत है ताकि वो बोर ना हो, उनका टैलेंट और ज़्यादा डेवलप हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का बी ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन छब्बीस क्या कहता है, which one of the following ways is not a suitable way to help hyper active children. एक हाइपर एक्टिव बच्चे की मदद करने के लिए इनमें से कौन सा एक तरीका सही नहीं है, ये आपको बताना है, ठीक है। सो ऑप्शंस क्या है, re reprimanding them of often for being restless, बेचैन होने पर अक्सर उन्हें फटकार लगाना, जब भी वो उछल कूद कर रहे हों और दौड़ भाग कर रहे हों तो उन्हें फटकार लगाना। तो ये बात यहाँ पर पहली ही बात जो है वो गलत बात है और आपसे यही पूछा गया है कि कौन सी बात गलत है, ठीक है। बी ऑप्शन क्या है, breaking up task into small, हाँ ये बात सही है कि जो इस तरह के बच्चे होते हैं जो हाइपर एक्टिव होते हैं इसको कहा जाता है ए डी एच डी, ये एक तरीके का डिसऑर्डर होता है, ठीक है, A D H D, hyper active deficiency disorder, hyper A H D, ये शायद ए एच डी बोलते हैं क्या इसको, मुझे करेक्टली याद नहीं आ रहा, हाइपर एक्टिव डेफिशिएंसी डिसऑर्डर शायद इसका फुल फॉर्म होता है। तो इस तरह के बच्चों के लिए आपको क्या करना होता है कि काम को छोटे-छोटे टास्क में डिवाइड कर देना होता है ताकि उस काम को वो कर पाएँ, क्योंकि वो एक, एक साथ बहुत देर तक कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं। ये बात होती है इन बच्चों के साथ, ये प्रॉब्लम होती है। तो अगर उनको छोटा-छोटा काम दिया जाएगा तो उसको जल्दी-जल्दी वो कर लेंगे, ठीक है। सी क्या है, offering alternative ways to learning, उनको अलग-अलग तरह के सीखने के तरीके देना, ये भी ठीक है। इंक्लूडिंग फिजिकल एक्टिविटी, इस तरह के बच्चों में फिजिकल एक्टिविटी करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा, आ, ये बहुत ज़्यादा जो है, आ, अति सक्रिय होते हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होते हैं। तो इनको अगर फिजिकल एक्टिविटी कराई जाएगी तो इनकी एनर्जी को चैनलाइज किया जा सकता है। सो यहाँ पर सही ऑप्शन क्या है, ए ऑप्शन, क्योंकि आपसे पूछा ही वही ऑप्शन है जो गलत ऑप्शन है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर गलत है और यही आपका सही है।
क्वेश्चन नंबर 27, बस 3 क्वेश्चन और आपके बच रहे हैं यहाँ पर। Pattern of divergent thinking identify children when who are, ठीक है, अ, जो डाइवर्जेंट थिंकिंग है इनमें से कौन सी चीज़ आपको बताती है कि बच्चा जो है वो डाइवर्जेंट थिंकिंग वाला है। लचीला हो या अक्षम हो या डिसलेक्सिया, ये सारी चीज़ें बेकार हैं। डाइवर्जेंटिंग, डाइवर-, डाइवर्जेंट थिंकिंग यानी कि अब, अब, आ, जो अलग सोच है, अलग-अलग तरह की सोचने की जो क्षमता है वो दर्शाती है क्रिएटिविटी को, ठीक है। क्रिएटिविटी वाले बच्चे को, जो क्रिएटिव बच्चा होता है उसको, उसकी सोच को दर्शाती है डाइवर्जेंट थिंकिंग, ठीक। क्वेश्चन नंबर 28 क्या कहता है, Which one of the following does not describe the way in which a teacher can model problem solving for children in classroom? निम्नलिखित में से कौन सा उन तरीकों का वर्णन नहीं करता जिनसे एक शिक्षक कक्षा में बच्चों के लिए समस्या समाधान का मॉडल बना सकता है। अब यहाँ पर पूछा गया है नॉट, तो यहाँ पर जो गलत चीज़ है वो आपको बतानी है कि कौन सी एक चीज़ गलत है जो बच्चों को प्रॉब्लम सॉल्विंग बनाने में मदद नहीं करेगी। ए ऑप्शन क्या है, ask question with convergent answer. अब अभी पिछला क्वेश्चन भी आपने देखा और ये वाला क्वेश्चन भी, ये दोनों चीज़ जो है वो कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट थिंकिंग को बताते हैं। दो तरह की थिंकिंग होती है, कन्वर्जेंट थिंकिंग और डाइवर्जेंट थिंकिंग। अब डाइवर्जेंट थिंकिंग का मतलब है जब बच्चा एक चीज़ को लेकर, एक चीज़ के बारे में अलग-अलग तरीके से सोच सके, ठीक है, एक चीज़ के बारे में अलग-अलग तरीके से बच्चा सोच सके तो वो होती है डाइवर्जेंट थिंकिंग। कन्वर्जेंट थिंकिंग क्या होती है, जब अलग मतलब सारे रास्ते जो हैं वो एक ही चीज़ पे आकर रुक जाएं, बच्चा सिर्फ मतलब आप बच्चे से कोई ऐसा सवाल पूछो जिसका सवाल, जिसका आंसर जो है वो सिर्फ एक है, फिक्स है, तो यहाँ पे बच्चे की जो सोच है वो लिमिट हो जाती है, वो बाधित हो जाती है, वो और ज़्यादा सोचने पे मजबूर नहीं होता, जबकि उस क्वेश्चन का एक ही आंसर होगा और बच्चा उसी चीज़ को बता देगा और काम खत्म। लेकिन जो डाइवर्जेंट थिंकिंग है वो सोचने को और विकसित करती है और बढ़ावा देती है, ठीक है। तो क्वेश्चन के ऑप्शंस क्या थे, तो कन्वर्जेंट थिंकिंग जो है वो लर्निंग को लिमिट करती है, इसलिए ये चीज़ गलत है। और आपसे यहाँ पे पूछा ही यही गया है कि गलत क्या है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बाकी के ऑप्शंस को भी एक बार देख लेते हैं हम। बी क्या है, discuss your thought process about solving a particular problem. ये तो एक अच्छी बात है कि अगर आप एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सोचते हैं कि इसको कैसे हल किया जा सकता है, तो वो प्रॉब्लम सॉल्विंग को बढ़ावा देगा। सी ऑप्शन क्या है, be honest about making mistakes while solving the problem. जब भी आप समस्या समाधान कर रहे हो तो गलतियां करने से ना डरें और उसके प्रति ईमानदार रहें, तो ये, ये भी एक अच्छी बात है। डी ऑप्शन क्या है, use vocabularies like think, ideas, trial and different answer. ये सारी वोकेबुलरीज भी अच्छी हैं। तो यहाँ पर सही ऑप्शन क्या है, ए ऑप्शन, क्योंकि वही गलत है और आपसे पूछा ही गलत ऑप्शन है, ठीक है। तो जो गलत है वो यहाँ पर सही आंसर आपका हो जाएगा क्योंकि आपसे यही पूछा गया है।
उनतीसवां क्वेश्चन क्या है, which one of the following is an emotion. इनमें से कौन सा एक इमोशन है, कौन सा एक भाव है? तो अटेंशन, मेमोरी और स्टिमुलस, ये कोई इमोशन नहीं है, ठीक है, ये कोई इमोशन नहीं है। फियर, फियर जो है वो एक इमोशन है, एक भाव है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या है, लास्ट आंसर आपका, last question. A three year old child explains that milk is produced by machine at milk booth, ठीक है। एक तीन साल का बच्चा ये बताता है कि जो दूध है वो बूथ पर मशीन से बनता है, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन से बच्चे की समझ की सर्वोत्तम व्याख्या प्रस्तुत करता है, ये आपको बताना है। ऑप्शंस क्या हैं? Child's family does not offer a stimulus stimulating environment to the children. बच्चे के परिवार ने बच्चे को एक ऐसा वातावरण नहीं दिया जो उसको बता सके ये चीज़ें, तो ऐसा कुछ नहीं है। आगे देखते हैं options. Child has very limited exposure of the world, ये भी बात ठीक है कि भाई बच्चा हो सकता है अभी तक दुनिया को ज़्यादा जानता ही ना हो, बहुत सीमित है वो उन चीज़ों को लेकर के। आगे क्या है, the child's answer is based on his her experience of buying milk from the milk booth. ये ऑप्शन सबसे करेक्ट ऑप्शन है कि बच्चा जो आंसर दे रहा है वो आंसर क्यों दे रहा है, क्योंकि उसने अभी तक देखा ही उतना है, ठीक है, उस चीज़ को उसने एक्सपीरियंस ही उतना किया है। अभी तक उसने दूध कहाँ से खरीदा है, मिल्क बूथ से खरीदा है, तो उसे लगता है कि भाई दूध जो है वहाँ से बनता है। सो ये ऑप्शन जो है बच्चे की थिंकिंग को सबसे अच्छे तरीके से डिस्क्राइब करता है। डी ऑप्शन क्या है, child has never see cow. हो सकता है कि बच्चे ने काउ ना देखी हो, पर यहाँ पर सबसे बेस्ट ऑप्शन वो यही है कि बच्चे ने अभी तक जो एक्सपीरियंस किया है उस एक्सपीरियंस का मतलब यही है कि उसने मिल्क बूथ से दूध निकलते हुए देखा और उस आधार पे उसने वो चीज़ बता दी। सो सी ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्वेश्चन नंबर था आपका एक, question number twenty, question number twenty में सी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है, लेकिन ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है, लेकिन आंसर की में मैंने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में डी ऑप्शन लिख दिया, ठीक है। तो इसे आप सही कर लेना कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में आपका सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है, ठीक। तो ये थे हमारे आज के तीस क्वेश्चन जो मैंने आपको बताए अभी यहाँ पर। अब इन क्वेश्चंस को एक बार इनकी पीडीएफ जो है वो मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और जो पीडीएफ्स आपको मिलती हैं वहाँ से भी आप टेलीग्राम चैनल को एक्सेस कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली टेलीग्राम चैनल पे, टेलीग्राम पे जा करके ये चीज़ सर्च कर सकते हैं, वहाँ से भी आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। वहाँ पे सारी की सारी पीडीएफ्स, सारी पीडीएफ्स बिल्कुल फ्री अवेलेबल हैं, सारा का सारा नॉलेज सब कुछ आपके लिए फ्री अवेलेबल है। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना और मेरे एफर्ट्स के लिए प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर करना। और thank you so much session लेने के लिए। अपना ख्याल रखिए, खूब सारी पढ़ाई करते रहिए। बाय बाय, मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में।